ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन दिए गए हैं तो बहुत ही ईजी है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे सेवन नंबर देखो, इसको भी यहाँ पे वही करना होगा, मान लेना होगा एफ़ एक्स एफ़ एक्स बराबर में साइन फोर एक्स सॉरी हम लोग एफ़ डैश एक्स निकालने वाले हैं तो जिसके लिए हो जाएगा फॉर्मूला यहाँ पर limit h tends to zero f x plus h minus में एफ़ एक्स और बटा में आपका एच तो हो जाएगा limit h tends to zero क्या हो जाएगा साइन फोर ब्रैकेट के अंदर x प्लस एच और माइनस में साइन फोर एक्स और बटा में आपका एच। तो यहाँ sine C minus sine D का फॉर्मूला लगा सकते हैं ना, तो हम लोग पढ़े हुए हैं sine C minus sine D के लिए क्या होता है, तो two sine C minus D by two into में cos C plus D by two. तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ फॉर्मूला लगा दो, हो जाएगा आपका limit h tends to zero two sine four x plus में four h minus four x by two, देख लो c minus d by two और इंटू में कॉस सी यानी कि four x plus four h और प्लस फोर एक्स बाई में टू और बटा में आपका क्या है एच है। चलिए अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। Limit h tends to zero, यहाँ पे टू है, यहाँ देखो ये ये कट जाएगा, इसमें से भाग करेंगे two h sine two h, ठीक है, और इंटू में कॉस आठ एक्स प्लस में फोर एच बाई टू और बटा में आपका एच। तो इसमें देखिए दो से भाग और एक दो से गुना कर देते हैं, तो यह दो यह दो चार हो जाएगा। ऐसा क्यों कर रहे हैं कि दोनों यहाँ एंगल जो है वही नीचे सेम आ जाना चाहिए। चार को कॉमन कर लो, limit h tends to zero, यहाँ बचेगा साइन टू एच और बटा में टू एच। फिर यहाँ limit h tends to zero, यहाँ दो कॉमन करके भाग कर देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस, क्या हो जाएगा ऊपर, तो ऊपर आ जाएगा फोर एक्स प्लस में टू एच। चलिए भैया अब जीरो पुट कर देते हैं, तो इसका वैल्यू तो वन हो जाएगा, फोर इंटू वन और इंटू में cos four x plus two into zero, ठीक है, यानी कि हो जाएगा फोर, यह cos four x, four cos four x sine four x का अवकलज हुआ, समझ गए। चलिए अगला।